अगस्त 2022 की रात की है कतर में काम करने वाले भारत के आठ पूर्व नौ सैनिकों को खोफिया विभाग के अधिकारियों ने उठा लिया जेल में बंद किये गए ये भारती नागरेक कतर की नौ सेना के लिए काम करने वाली एक कंपनी में वरिष्ट पदों पर थे इन भारतियों में तीन रिटायर्ट कैप्टन, चार कमांडर और एक नाविक शामिल है स्थानिय और अंतराश्रिय मेडिया की रिपोर्टों के मताबिक गिरफतार किये गए भारतियों पर दोहा में काम कर रहे एक सबमरीन प्रोजेक्ट की समवेदंशील जानकारियां इसरायल से साजह करने का आरोप है कतर में ऐसे आरोपों के साबित होने पर मौत की सजा का प्रावधान है जेल में बंद ये भारतिय दाहरा Global Technologies and Consulting Services में काम करते थे भारतिय नागरिकों की गिरफतारी ने न सिर्फ भारत और कतर के संबंधों में खटास पैदा कर दी है बलकि इन्हें सही सलामत देश वापस लाना मोधी सरकार के लिए एक बड़ी चुनौती भी बन गई है जवाहरलाल नहरू उनिवरसिटी के West Asian Studies के प्रोफेसर एक पाशा कहते हैं यह मामला भारत सरकार के लिए एक बड़ा सिर्दर्द और बड़ी चुनौती बन गई है इटली और रोमानिया में भारत के राजदूत रहे राजीव डोगरा स्विकार करते हैं कि भारतिय नागरिकों के खिलाफ मामलों को वापस लेना और उन्हें भारत वापस लाना एक बड़ा मुद्दा बन गया है राजीव डोगरा उन्हें सौसी के दशक के अंत में कतर में भारतिय दूत आवास में राजने एक भी थे वे कहते हैं गिरफतार किये गए भारतिय नागरिक महत्वपूर्ण लोग हैं उन्होंने जीवन भर भारतिय नौसिना में काम किया है उनके परिवारों की आशा बंदी है कि उन्हें घर वापस लाया जाएगा जौर्जिया और अर्मीनिया के पूर भारतिय राज़़दूत अचल मलोत्रा का कहना है कि भारतियों के रहाइ सुनिष्वित करना और उन्हें वापस घर लाना सरकार की प्रातमिक्ता होनी चाहिए अचल मलहोत्रा का कहना है कि या देखना भारत सरकार की नयतिक जिम्मदारी है कि उन्हें दूतावास से पर्याप्त कानोनी और दूस्टी तरह की मदद मिले आसिफ शुजा नैशनल उनिवर्सिटी और सिंगापुर के मिडल इस्ट इंस्टिटूट के सीनियर रिसर्च फेलो है वो इसे भारत सरकार की चुनौती नहीं मानते वो कैद किये गए भारतियों के बारे में चिंतित नहीं है क्योंकि उन्हें पूरा यकीन है कि इन भारतियों को रिहा कर दिया जाएगा इस मुद्दे पर अगर कदर की सरकार खामोश है तो भारत सरकार ने भी जादा खुल कर कुछ नहीं कहा है पिछले दिनों जब विदेश मंत्राले के प्रवक्ता अरिंदम बाक्ची से इस बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने कहा हम कदर की अधिकारियों के भी संपर्क में हैं और दोहा में हमारा दूतावास परिवारों के संपर्क में बना हुआ है कतर की ओर से आरोपों पर जानकारी ना देनी की वज़े से कैद में रह रहे भारतियों के स्थती और जटल होती जा रही है मार्च के अंद में अधालत की पहले सुनवाई के बाद तीन मई को दूसरी सुनवाई में अभियोजन पक्ष को आरोपों को सारवजनिक करना था लेकिन ऐसा नहीं हुआ भारतिय दूतावास के तरफ से नियुक्त किये गए वकील ने अभियोजन पक्ष से दस्तावेजों और आरोपों की जानकारी साज़ा करने को कहा ताकि बचाव तयार किया जा सके कोट ने इस मामले में सुनवाई के लिए नई तारीख नहीं दी है राजने को का कहना है कि भारत के लिए जरूरी है कि वो जेल में बंद अपने नागरिकों को अदालत में अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए अच्छे वकीलों की सेवा दे लेकिन ये काफी नहीं होगा 27 लाग से भी कमाबादी वाला देश कतर भारत की तुलना में एक छोटा देश जरूर है लेकिन ये कमजोर और ताकतवर के बीच का मकाबला बिलकुल नहीं है कतर ने सौधी अरब जैसे बड़े और शक्तिशाली पडोसियों को टक कर दी है जानकारों का कहना है कि कतर अमेरिका के बेहत करीब है इसके बावजूद वह अपनी ताकतवर दोस्त से नहीं डरता साल 2023 भारत और कतर के लिए दुई पक्षिय संबंधों के 50 साल पूरे होने पर जश्न का साल होने वाला था इसके बजाए दोनों देशों के बीच संबंधों में एक अस हज शांती और एक सपष्ट तनाव है तो धान मंत्री नरेंडर मोदी 2016 में कतर की राजकिया यात्रा पर गए थे और विदेश मंत्री S. जैशंकर कई बार कतर का दौरा कर चुए है लेकिन रिष्टों में गर्माहट और गर्म जोशी फिलहाल नदारत है एक और जहां कुछ जानकार आशंकित हैं वहीं कुछ बेहत आशावान भी है तो क्या आब इस मामले में पीयम मोदी के हस्तक शेप करने की जरुरत है कई जानकार कहते हैं कि अभी पीयम मोदी के हस्तक शेप करने का समय नहीं आया है अचल मलहोतरा के मताबिक इस मामले में प्रधान मंतरी के दखल के लिए जल्दबाजी नहीं दिखाने चाहिए वे कहते हैं ऐसा करना जल्दबाजी होगी लेकिन मुकदमे की धीमी गती का मतलब है जेल में बंद भारतियों के परिजनों के लिए लंबा इंतजार और ये भारत सरकार के सबर का अमतिहान भी है अगर मोदी सरकार उन्हें देश वापत लाने में काम्याब भी हो गए तो इसमें काफी वक्त लग सकता है